दोस्तो साल 2006 में बड़े पर्टे पर रिलीज हुई फिल्म विभा तो आप सभी ने देखी होगी पूनर और प्रेम की कहानी देखने को मिली थी जहां फिल्म में दोनों की कैमिस्ट्री और दोनों के प्यार के बीच में काफी अच्छे रिष्टे देखने को मिले थे जिसके चलते लोगों ने इस फिल्म को अपना खूब प्यार दिया था और इस फिल्म को देखने के लिए तो सिनेमा घरों में भी भीड लगा दी थी हाला कि आज भी इस फिल्म को देखकर दर्शक फूब मनुरंजन करते हैं लेकिन दोस्तों कि आप जानते हैं कि आज साल 2023 में विभा फिल्म में काम करके मशूर हुए सितारे आज कहां हैं क्या करते हैं और कैसे दिखते हैं शायद ही जानते होंगे नहीं जानते तो कोई बात नहीं क्योंकि आज के हमारी इस वीडियो में हम आपको विभा फिल्म में मशूर हो चुके सितारों के आज के हाला तो सिरू बुरू कराएंगे तो चलिए जानते हैं आज के हमारी इस वीडियो के जरिए नमबर आठ समीर सोनी फिल्म में सुनील के किरदार को निभाने वाले अभिनेता समीर सोनी ने आज अपनी 24 साल की उम्र कंप्लीट कर ली है जहां फिल्म में इन्हें सिंपल शर्ट पैंट केरी करते हुए काफी डैशिंग अंदाज में देखा गया था तो वहीं आज भी ये ड्रेस को कैरी करके काफी हैंडसम नजर आते हैं इसी के साथ बता दे इन्हें आखरी बार साल 2022 में निकम्मा फिल्म में देखा गया और फिल्हाल ये अपनी पत्नी नीलम कोठारी और अपने बच्चों के साथ मुंबई में खुशाल जिंदिगी जी रहे हैं नमबर साथ मो अनीश बहल ने डॉक्टर के किरदार काथी खुपसूरती से निभाया था वही इन्हों ने आज अपनी 61 साल के उम्र कंप्लीट कर ली है जिसके चलते अभी पहले जितने हैंडसम तो नजर नहीं आते पर फिर भी गुड लुकिंग दिखाई देते हैं वहीं बता दें और पैंट में देखा गया तो वहीं अब 57 साल के उम्र में जीन्स टीशिट और ब्लेजर को केरी करते हुए ये नजर आते हैं पर बता दें इन्होंने अभी भी अपने अक्टिंग करियर को बरकरार रखा हुआ है और फिलहाल यह अपनी पतनी चारु जोश्य और अपने ब पाल भी हलके पक चुके हैं और अभी जीन्स टीशिट और ब्लेजर पहने हुए नजर आते हैं वहीं नहीं है आकरी बार कार्टिक के टू फिल्म में देखा गया था पर फिलहाल यह अपनी पतनी और बच्चों के साथ खुशाल जिंदिगी जी रहे हैं नमबर चार अमरिता प्रकाश फिल्म में पूनम के आन स्क्रीन बहन रजनी बनकर अमरिता प्रकाश ने लोगों को खूब दिल जीता था जहां इने फिल्म में सूट सलवार पहने और दो चोटी में काफी नटखट अंदाज में देखा गया था पर आज 35 साल की उमर में वे पूनम के आन स्क्रीन चाचा क्रिशने कांत के गिरदार को अभिनेता आलोक नाथ ने बेहत खूबसूरती से परदे पर उतारा था जहां फिल्म में इन्हें कुर्ते पजामे में देखा गया था वहीं अभी 66 साल की उमर में पहले जितने गुड लोकिंग नजर नहीं आते अभी नेतरी अमरिता राओ ने बहुबी से परदे पर उतारा था बतादे आज साल 2030 में इन्होंने अपनी 41 साल की उम्र कंप्लीट कर ली है बतादे इन्हें वेस्टर और ट्रेडिशनल ड्रेस में देखा जाता है पर फिर भी खूबसूरत नजर आती है साथी बतादे आज ये फिल्मों से दूर अपनी फैमली के साथ अपने शादी शुदा जिंदगी को अच्छे से बिता रही है नमबर एक शाहित कपूर फिल्म में अभिनेता शाहित कपूर ने प्रेम के किर्दार को काफी शिदत से परदे पर उतारा था बतादे इन्होंने आज अपनी 46 साल क यूमर्ग में भी ये पहले जैसे ही हैंसम और डैशिंग नजर आते हैं वही इन्होंने आज भी अपने करियर को बरकरार रखा हुआ है जहां इन्होंने साल 2015 में मीरा राचपूस से शादी कर ली जिनसे आज इनके दो बच्चे हैं और आज ये अपनी फैमली के साथ अपन में जाँ